प्रेस्टे बेल आइकन ओन यूट्यूब आप जिससे आप बहुत अच्छे प्रॉफिट कामाते हैं इस चीज को बिगनर्स भी यूज कर सकते हैं जो लोग मार्केट में कुछ समय पहले से काम कर रहे हैं वो भी इस चीज को यूज कर सकते हैं तो एक बार अगर आपने इसको यूज किए आज हम सीखने वाले हैं लाइन ब्रेक चार्ट हो यह पीया यहाँ पर यह यह देखे जो आपको मिलते हैं केंडल आपको ऐसे निए इस तरीके के आपके कैंडल्स होंगे बहुत सारे पाटर उते हैं जो आपको यहाँ कर सीखने पद़ते हैं बहुत सारे सीखने पड़ते हैं अच्छा यहां पर आपके बुलिश कैंडल होते हैं आप क्या कर सकते हैं कि आप जाएए और यहां पर देखे आपको लाइन ब्रेक करके एक ऑप्षिन दिख रहा होगा लाइन ब्रेक आप इसके उपर क्लिक करें तो आपको नचार्ट कुछ ऐसा देखेगा आपको सिंपल सा यह आपको ट्रेंड जो है वह आपको बगाए अब देखें अगर आप ब एक अच्छा ट्रेंड जो है आपको यहां देखने को मिलता है चार्ट जो है मेरे पास वह है जो मैंने भी ओपन किया हुआ है आप कोई भी चार्ट लगा सकते हैं अब मैं आपको और भी बहुत सारे चार्ट दिखाऊंगा पहले जड़ा इसके काम करने के तरीके को समझते कि कि नहीं कि को समझचा के अकरे हैं कि यहां पेपे महें हम सिर्फ लोजिंग को देखते हैं अब क्या देखते हैं क्लोजिंग तो आप एक कैंडल यह हो गया इंटीनों में इन तीनों में बालो ये तीनों के तीनों तो बुलिजक गाड काड़ल नोर्मगरीन काड़ल है त्कल यह रेडल कव यह रेड़कर को क्वेश्चन की आता है अभी ग्रीन कैडल रिवर्सली कैसे हो मैं जब मैं पूय अग्ला कैंड वोक निकींट करोक देगा देख सोगी तो आपको एक कैंडल मिलेगा ऐसा है और ये रेड गया और नहीं मैं यह कैंडल के व에서 नहीं होते हैं का यह ख्लूजिंग के ऊपर है अब है इस तीन कैंडल के क्लोजिंग को आप लेते जाइत हुआ अपको एक्स्प्रेंग करूं दीखते हैं कि अब आप समझना बड़ा आसान है जैसे मालो हम यह तीन कैंडल यह तीन कैंडल ठीक है और उसके बाद यह रेड़ कैंडल इसका मतलब क्या हुआ कि बगल गया अब मार्केट में गिरावट आ गई है तो आप बेच्वें माल निकल लिए अब इसमें जो पहला कैंडल है उसका जड़ा लो देखते हैं पहले कैंडल का लो है 30 रुपीज 50 पैसा इस दिन का डेट आप ज्यान से देखिए 24 दिसम्बर उसका अगला कैंडल है 27 दिसम्बर उसका अगला कैंडल है है से 28 दिसम्बर 27 गशा प्राइड जैन्वरी तॉसरे यानि की 28 दिसम्बर के बाद 24 जैन्वरी को आपको 21st जैन्वरी को आप इक रेड गांडल बिला तो मतलब इतने दिन कहा गए बीचमें इतने दिन कि इसलिए वह डला आपको नहीं दिखा रहा है क्योंकि इतने दिन हमने यह जो टीन कैंडल का लो था यानि की 30 रुपीज पैसा उसके नीचे तक कभी लोज नहीं किया था इसने जैसे और अगले दिन हम 30 रुपीज 30 पैसे के नीचे क्लोज करें गये तो बुझे एक और के लिए तो देखिए यह 21 का प्राइडे के दिन और मंडे के दिन इसने उसके नीचे लोज किया यानि कि हमारी क्लोजिंग आ गई अब मेरे पास तीन कैंडल कौन से हो गए दो रेड कैंडल एक ग्रीन कैंडल तो यह तीसरे के लास्ट कैंडल है इसका लोग है जैसे ही इसके नीचे प्राइस करेगा मुझे एक और कैंडल में तो 25 जैनवरी को मुझे फिर एक कैंडल में अब तीन रेड कैंडल है मेरे सामने लाग त्री कैंडल जो उसका लोग है वो है 27 रूटीज 55 पैसा जैसे ही 27 रूटीज 55 पैसे की नीचे लोजिंग आएगी मुझ मुझे एक और कैंडल मिल जाए अब मेरा जो क्लोजिंग आया देखे 25 जैनवरी के बाद जो क्लोजिंग आई है वो आई है 31 जैनवरी 22 तो मतलब इसके बीच में हम कभी भी 27 रूपीज के नीचे नहीं गहते इसलिए आपको वो क्लोजिंग नहीं गुजिए ऐसे करते करते आपके दाएंगे उसके बाद आप देखें यह 24 फेबरी को इसमें एक लो बनाया कि 20 रुपीज 85 पैसे का और वहीं यहां पर इसने क्लोजिंग दिए ठीक है क्योंकि हम यहां पर क्लोजिंग को लिए अब यह ग्रीन कैंडल कैसे बना जो पिछला पीन कैंडल है ठीक है कि दिए पिछला जो तीन कैंडल है यह जो तीन कैंडल पिछले टीन कैंडल इसमें जो रड़ वाला इसका हाई जो है अगर हम उसके उपर जाके क्लोज कर जाएंगे तो मुझे एक लेट सी 21st February 2022 को MTNL का हाई था 24 रुपीज 45 तो अगर 24 रुपीज 45 पैसा के ऊपर क्लोज होगा तो मुझे ग्रीन कैंडल मिलेगा जब तक उसके ऊपर क्लोज नहीं होगा मुझे ग्रीन कैंडल नहीं मिलेगा तो देखे क्या होता है भाई हमारी के तो हमारी कैंडल कानते हुए अगला फ्लॉट करता है तो अभी यह तीन कैंडल हो तो अगर इसके ऊपर जाएगा तो इसके नीचे जायेगा तो रेडड थे हमने देखा भई इसके ऊपर गया फिरे ग्रींड पंडल आप ऐसे आखरी के तीन कैंडल का हाई या लो अगर देख होता है तो आपको रिवर्सल देगा और उस हिसाब से यह बड़ा सिंपल था है कॉंप्लिकेटेट बिल्कुल नहीं अब आप देखिए इस कैंडल ने एक रिवर्सल दिया तो लेट सपोज इस डेट किया था दिसमबर 2021 को इस विवर्सल दिया और हमारा क्लोधिक जो आया वो आया 2265 तो अगले दिन अगले दिन 7 दिसमबर को उपन होगा आप बाइक लिए यह प्राइज उसके उपक जाया आप बाइक एक है और आप तक बने रहे जब तक आपका रेड कैंडल पूरा बनके तैयार ना हुआ है कि जब रेड पूरा बन गया आप उसी मैंने यहां पे खरीगा होगा तो और यह रेड कैंडल के दिन जब तक पूरा बनेगा नहीं तो अब और चार्ट देखते हैं लेट से कि मैं आपको दिखाता हूं कि लेट से पाक्ट के चार्ट को देखते हैं कि यह देखें कि कितना बहतरी है मतलब आपको ट्रेंड के बादे में कितना अच्छा बपाता है यह आपका रिवर्सल आया ग्रीड कैंडल कि इसका क्लोजिंग कितना है 123 रुटीज 10 पैसा सेवेंट ऑक्टोबर को 123 रुटीज 10 पैसे के उपर जैसे ही प्राइज जाएगा आप इसको भाई कर लिया होगा और उसके बात से आप देखें और इसने हाई क्या लगा दिया 373.35 अच्छा अब भी आज की रिसेंट है वह है 352 अब आप यह देखिए एक आपको ना पिंक कलर की लाइन दिख रही होगी रेड नहीं है पिंक है क्यूंकि यह प्राइज गिर रहा है अगर यह तीन कैंडल का लो है यह इसके नीचे जब प्राइज को लोज करेगा तो यह एक रेड कैंडल बने तब तक आपका ना यह प्राइज को छोड़के निकल जाए तो आप अगर किसी स्टॉप को खरीते हैं एक फ्रेशर है ज्यादा नौलेज नहीं है मार्कित की आप ज्यादा बेल्कुल नहीं जानते या आप थोड़ा बहुत मार्कित जानते हैं लेकिन आपने डर रहता है कि यार फोल्ड करूं ब देखते काम करें बड़ एक बात आप हमेशा याद रखे अगर आप किसी चीज पर काम करते हैं तो उसी चीज पर काम करते रहें अपना एक या दो साल उस्ट सस्टम को दें और आप देखेंगे कि आप आप अश्चे पैसे कमाने लग जाए कैसा लगा आपको यह चार्ट मुझे कमेंट पॉक्स में लिखके जरू बताइएगा मेरी कोशिश रहती है कि मैं आपको के सांथ कुछ नया शेर करते हो ताकि जो नए लोग है वो कुछ सीख रखें अचा मेरा एक मोबाइल आप्लिकेशन है जिसका नाम है मानी लौजी वहां भी मेरे पर यह बहुत सार झाली वोच्छी